चलो दोस्तों, शुरू करते हैं Chidiyaghar Ki Chori। Gamraj की कॉमिक्स है दोस्तों, ध्यान से सुनना, हँसी मजाक की कॉमिक्स मिलेगी ये ज़रूर। चिड़ियाघर, जिसमें मौजूद देश विदेश के सैकड़ों दुर्लभ पशु पक्षियों को देखने का आकर्षण हजारों दर्शकों को अपनी ओर खींच लाता है। दिन के उजाले में जब तक चिड़ियाघर खुला रहता है, उसे देखने वालों का तांता लगा ही रहता है। लेकिन ये दर्शक कैसे जो रात के अंधेरे में चिड़ियाघर की तरफ बढ़ रहे हैं और क्या है इनके इरादे? रास्ता साफ हो गया, आओ। अंधे सांड की तरह भागते हुए सभी चिड़ियाघर में घुस गए और फिर सर सर क्लो क्लोरोफॉर्म के तेज घोल ने तुरंत अपना असर दिखाया। सभी बेहोश हो गए। पिंजरा खोलकर इन्हें अपने कंधों पर लादो और पास के पास ले चलो। जल्दी पिंजरों में बंद बेहोश छोटे जानवर यहाँ मौजूद थे। शाबाश, आज के लिए इतना काफ़ी है। ले चलो इन्हें पाँच इन्हें चोचू एंड पार्टी के पास, ताकि इनके बदले में करारे करारे नोट मिल सके। जानवरों के खरीदार चोचू एंड पार्टी। हमने तुमको फोर ट्वेंटी बार बोला मैन की अपून की मार्केट में इन छोटे जानवरों लोगों की खाल की कोई कीमत नहीं है। हमको बड़ा जानवर शेर चीता भालू माँगता, क्योंकि उनकी खाल मार्केट में गोल्ड की माफिक बिकता। अब अगर तुमने हमको शेर चीता भालू वगैरह सप्लाई कर सकता है तो ठीक, वरना समझ लो हमारा बिजनेस आज से ही बंद। बिजनेस बंद करने की बात मत कहिए चोचू सर, वरना मेरे डेढ़ दर्जन बच्चे भूखे मर जाएँगे और मैं अनाथ हो जाऊँगा। आप नहीं समझते कि चिड़ियाघर से जानवर चोरी करना कितना जोखिम भरा काम है। चोचू एंड पार्टी के जानवर लेकर रवाना होते ही कान में धतूरे का तेल डालकर सुन ले नशेड़ियों और शराबियों, कल तुम्हें चिड़ियाघर के सफ़ेद शेर को गायब करना। अगर तुम ऐसा न कर सके तो मैं तुम सबकी खाल उतार कर चोचू को सप्लाई कर दूँगा, समझे? जय जी समझ गए हिच। सुबह मैं तेरी सा, मैं तेरी सारी बात समझ रहा हूँ संकालू प्यारे, लेकिन तू ये नहीं समझ रहा कि तेरी बीवी बच्चों को यमुंडा एक हज़ार कार में बिठाकर चिड़ियाघर घुमाने ले जाने से ज़्यादा मेरा इस नौकरी के इंटरव्यू के लिए पहुंचना ज़रूरी है, क्योंकि ऐसी शानदार नौकरी पाने के अवसर बार बार नहीं मिलते। देख इस नौकरी का काम है काम, इसकी तनख्वाह और फायदे देख। ज़रूरत है दो नौकरों की, योग्यता कोई नहीं, काम कोई नहीं, तनख्वाह शानदार, भोजन आवास मुफ्त व अन्य सभी सुविधाएं अति शीघ्र मिले। नौकरी तो सचमुच शानदार है भैया, लेकिन मेरी बीवी बच्चे ठीक। अच्छा ऐसा करते कि पहले हम दोनों चलकर नौकरी के लिए इंटरव्यू दे आते हैं, फिर उसके बाद तेरी तेरे बीवी बच्चों को यमुंडा पर बिठाकर चिड़ियाघर घुमा लाएँगे। ठीक ठीक। नौकरी के दोनों दीवाने अखबार के विज्ञापन में लिखे पत्ते पर पहुंचे। अखबार में तो पता नहीं लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ तो कुछ टूटे फूटे पाइपों के सिवा कुछ नज़र नहीं आ रहा है।
अखबार में तो पता यही लिखा हुआ है। जा रहा हूँ, आ रहा है वो सामने एक बंदा नज़र आ रहा है, उसी से चलकर पूछते हैं। दोनों उस व्यक्ति के पास पहुँचे तो हाँ जी हाँ, मैंने वह विज्ञापन दिया था, आप उसे पढ़कर नौकरी करने आए हैं। है हाँ हाँ, लेकिन हमें करना क्या होगा जो हमें खाना रहना मुफ्त और वेतन भी मिलेगा? कुछ खास नहीं जी, सबसे पहले तो यह काम करना होगा, शहर के उन गुरुद्वारों और मंदिरों का पता करना होगा जहाँ सुबह शाम लंगर फ्री मिलता है। वहाँ जाकर अपना खाना खा कर आना और मेरे लिए लाना होगा। ये हो गया खाना फ्री। अब तनख्वाह पर आओ, तुम दोनों को सुबह से शाम तक भीख मांगनी होगी। जितनी इनकम हो उसमें से आधी मेरी और आधी तनख्वाह के रूप में तुम्हारी। अब रहा सवाल मुफ्त आवास का, तो भाई इनमें से जो चाहे पाइप छाट लो और उसमें मौज से रहो। अरे कहाँ भाग चले, रुको तो सही और फायदे भी तो सुनते जाओ। हमें पागल कुत्ते ने नहीं काटा जो हम तुम जैसे पागलों के पास अब एक पल भी ठहरे। जब दोनों रुके तो तुम्हारे इंटरव्यू का तो कबाड़ा हो गया Gamraj भैया, अब चिड़ियाघर चलने के बारे में क्या ख्याल है? चल जब तेरी इच्छा पूरी करने के चल अब तेरी इच्छा पूरी करने के सिवा मेरे पास और कोई चारा नहीं है। जल्दी Gamraj भैया, मेरे दर्जन भर बच्चे एक घंटा पहले तैयार होकर बाहर निकल आए, लेकिन मेरी बीवी अभी तक नहीं निकली, कहीं वह अंदर ही टे तो नहीं बोल गई। ऐसी शंका व्यक्त कर, व्यक्त करके अपनी नैया को गंदे नाले में मत डुबो मेरे भाई, अगर तेरी राम प्यारी को कुछ हो गया तो। लो वो आ गई। हे भगवान, तूने तूने मेरी शंका को पूरा क्यों नहीं किया है? ऐसा तूफानी बन, बनाओ सिंगार। लो जी, अब तो खुश हो। खुश जी, बिल्कुल खुश। संकालू की पत्नी इठलाती हुई दोनों के पास पहुंची। चलो जी, मैं तैयार होकर आ गई। मेहरबानी, अब चलकर अपनी फौज के साथ कार में बैठो। कार में तुम इतने जने कार में कैसे आएंगे? कार में इतने जने कार में कैसे आएंगे? और आ भी गए तो ज़रूर कार पल, पलट जाएगी और हम सब बिना टिकट यमपुरी पहुंच जाएंगे। कार में नहीं तो टेम्पो में आ, आ ही जाएंगे। कार बना तु, यमुंडा तुरंत ही टेम्पो में बदल गया। चल पड़ा टेम्पो। यार संकालू, समझ में नहीं आ रहा तेरे बच्चे चिड़ियाघर देखने जा रहे हैं या उसमें भर्ती होने। चक्के पे चक्का, चक्के पे टेम्पो, टेम्पो से निकली अपनी सवारी। बात मत करो, बात मत करना, वरना एक्सीडेंट हो जाएगा। रब्बा रब्बा।
जल्द ही सब सभी चिड़ियाघर पहुँच गए। चिड़ियाघर है, यहाँ तो बहुत भीड़ लगती लगी हुई है, जबकि आमतौर पर ऐसा होता नहीं। मुझे तो लगता है चिड़ियाघर में लॉटरी के काउंटर खुल गए हैं। Gamraj और संकालू ने भीड़ के पास पहुंचकर कारण पूछा तो पता नहीं क्या चक्कर, अभी तक चिड़ियाघर खुला ही नहीं है। कह रहे कि कोई महत्वपूर्ण मीटिंग चल रही है, इसलिए सभी उसी में बिजी है। तो यही बच्चों के पास पास ठहर संकालू, मैं देखता हूँ कैसी मीटिंग चल रही है। शान से मीटिंग हॉल की तरफ बढ़े Gamraj को कुछ गड़बड़ लगती है, आओ देखते हैं। गार्ड ने रोक लिया। क्यों जी अंदर कहाँ घुसे जा रहे हैं डंडा घुमा के? वो, वो तो अंदर मीटिंग में बैठा चिड़ियाघर का शेर, मेरा मतलब चिड़ियाघर के मैनेजर, मैं मैं मेरा चाचे के भाई के भतीजे के भांजे के मामा, मैं मैं उन्हीं से मिलने जा रहा हूँ। ऐसन को साहब रिश्तेदार के शौक से जाइए फिर घुमा के। वो तुक्का तीर बनकर ठीक निशाने पर जा लगा। Gamraj अंदर की तरफ चल दिया। तब तनिए तनिक ठहरिए तो जरा हमें ये तो समझाते जाइए कि चाचे के भाई के भतीजे के भांजे के मामे वाला रिश्ता कहीं सा होत है। ये तो पंगा करने के मूड में लगता है। खैर ये मुझे क्या रोकेगा, सामने तो दरवाज़ा है, अभी भाग कर उसमें घुस जाता हूँ। Gamraj ने जैसे ही दौड़ने के लिए अपना कदम बढ़ाया वैसे ही अरे छिचूं, अरे आप ऐसे कहाँ चल दिए डंडा घुमा के? तेजी से अंदर की तरफ फिसला Gamraj, सीधा जा टकरा चिड़ियाघर के मैनेजर बांस सिंह फटेहाल से। हाय ये क्या मुसीबत आन पड़ी। स्ट्रीम इंजन की तरह धुआं Gamraj के चेहरे पर छोड़ता गरजा बांस सिंह फटेहाल। क्यों बे कबूतर के बीच छछूंदर की टांग, कौन है तू और यहाँ इस तरह से कैसे घुस आया? बोल बोल, ये धुएं का तूफान मेरे चेहरे से हटाओ बंदा परवर, तभी मैं कुछ बोल पाऊंगा। खो खो। धुएं ने संभलने का मौका दिया तो Gamraj ने सभी को अपने वहां आने का कारण बताया। तो तुम यहाँ मीटिंग का कारण जानने आए हो तो सुनो, कई दिनों से चिड़ियाघर से जानवरों की चोरी हो रही है, जिसकी रोकथाम करने के लिए रोकथाम करने के उपाय करने के लिए हमने ये मीटिंग बिठाई है। कारण जान लिया जाए, कारण जान लिया, फूट यहाँ से। खो खो जाता हूँ हुजूर, लेकिन दो सवालों के जवाब और दे दीजिए। पहला कि यह चिड़ियाघर कब खुलेगा और दूसरा यह कि आप अपने पाइप में कौन सी तूफानी चीज़ भरकर पीते हैं। चिड़ियाघर आधे घंटे बाद खुलेगा और रही मेरी पाइप के तूफानी चीज़ की बात, तो इसका राज यह है कि इसमें हमारे चिड़ियाघर के हाथी की सूखी हुई लीद है। एक बार पी कर देखो तो जानो, लो पियो। नहीं बाबा नहीं, दुनिया का यह सबसे नायाब तंबाकू तुम्हें ही मुबारक हो। सिर पर पांव रखकर भागा Gamraj.
आधे घंटे बाद जब चिड़ियाघर खुल गया तो सभी अंदर थे। मेरे ख्याल से तो इन बंदरों के स्थान पर इन बच्चों को पिंजरों के अंदर होना चाहिए था और इनकी माँ को होना चाहिए था गैंडे वाले बाड़े में। शेर के पिंजरे के पास Gamraj और संकालू। बेचारा शेर, जानते हो संकालू यह क्यों दहाड़ दहाड़ रहा है? उस बेचारे के पैर में एक बड़ा कांटा चुभा हुआ है। तुम इस तुम इसे बेचारा कह रहे हो? Gamraj भैया, मुझे तो शंका कि इसकी दहाड़ से मेरा दिल फैल न हो जाए। चलो यहाँ से। शेर के गम में डूबा Gamraj तिल भर भी नहीं हिला। नहीं संकालू, मैं यहाँ से नहीं जाऊँगा। मुझे, मुझसे शेर का गम नहीं देखा जा रहा। मैं इसके पैर में चुभा कांटा निकालने पिंजरे में जा रहा हूँ। क्या कहा, शेर के पाँव का कांटा निकालने पिंजरे में जाएगा? शेर तुझे एक झपट्टे में ही फेर डालेगा। अरे अरे, ये क्या कर रहा है Gamraj? क्यों बचपन की दोस्ती जवानी में तोड़ने के लिए शेर का निवाला बनने जा रहा है? कुछ नहीं होगा, मैं आ रहा हूँ। संकालू के रोके न रुका Gamraj. तो अरे कोई मेरे यार को बता, बचाओ, ये आत्महत्या करने शेर के पिंजरे में कूदने जा रहा है। आखिर Gamraj को नीचे जाने के लिए मजबूर होना ही पड़ा। तुरंत ही आप पहुँचे संकालू के मददगार। जाने दो मुझे, जाने दो, नीचे उतर जा, नितर, नीचे उतरो, उतरो, नीचे उतरो। चल भाग जा यहाँ से, फिर चिड़ियाघर में नजर आया तो मार मार कर खाट खड़ी और बिस्तर गोल कर दूंगा। हाँ। Gamraj के साथ साथ संकालू और उसके बच्चों को भी चिड़ियाघर से बाहर निकलना पड़ा। आज घर आना ऐसी खातिरदारी करूंगा कि जीवन भर नहीं भूल पाओगे। हाँ, बुरा बुरा हो तेरा Gamraj, तेरे गम ने चिड़ियाघर से तो निकाला ही, साथ ही घर जाने के लिए भी नहीं छोड़ा। संकालू अपने दुख में दुखी था, जबकि Gamraj अपने गम से परेशान था। चिड़ियाघर के उस शेर की रुदन गर्जना अब तक मेरे कानों में गूंज रही है। मैं उसके पाँव में फंसा कांटा जरूर निकालूंगा, लेकिन अब तू चिड़ियाघर पहुंचेगा कैसे? वहां के कर्मचारी तो तुझे देखते ही तुझ पर पिल पड़ेंगे। मुझे तो शंका कि Gamraj का दिमाग फिर गया, इसे आगरा ले जाना होगा। मैं चिड़ियाघर जरूर जाऊंगा, लेकिन दिन में नहीं, रात को। और रात को भी चिड़ियाघर के कर्मचारी मुझे नहीं पहचाने पहचाने, उसका उपाय मैंने सोच लिया है। उसी रात Gamraj भैया, हम वनमानुष की खाल पहनकर चिड़ियाघर के अंदर तो आ गए हैं, लेकिन मुझे अब भी शंका है कि हम किसी भारी मुसीबत में फंसने जा रहे हैं। वापस लौट चलो। क्यों मेरी बीवी को अनाथ और मेरे बच्चों को विधवा करने पर तुले हुए हो? बकवास मत कर, चुपचाप चलता रहे।
यही है उस शेर का पिंजरा, आज चढ़ जा इस पर फटाफट, कुछ नहीं होगा। नहीं मैं इस पिंजरे में नहीं गिर जाऊंगा, नहीं नीचे, नहीं मैं इस पिंजरे में नीचे गिर जाऊंगा और मेरे हाथ पाँव टूट जाएंगे, मैं मैं लूला हो जाऊंगा। चढ़। Gamraj ने संकालू को ज़बरदस्ती पिंजरे पर चढ़ा दिया और फिर स्वयं भी चढ़ गया। जल्दी दोनों पिंजरे के अंदर थे। इस पिंजरे में तो शेर कहीं नहीं दिख रहा। रात के अंधेरे में हम गलत आ गए। संकालू, शेर का पिंजरा तो साथ वाला है, यहाँ से बाहर निकलना होगा। बाहर तो ज़रूर निकलेंगे, लेकिन अब सलाखों पर चढ़ने की अपने में हिम्मत नहीं है। बाहर निकलना है तो उस पिंजरे का दरवाज़ा ढूंढो। ठीक है, तू दाईं तरफ देख, मैं बाईं तरफ देखता हूँ। दोनों अलग अलग दिशा में पिंजरे का दरवाज़ा ढूंढने में जुट गए। मुझे तो लगता नहीं कि हम सात जन्म में भी इस पिंजरे का दरवाज़ा ढूंढ पाएंगे। कुछ पलों बाद ही, क्यों भाई संकालू, मिला दरवाज़ा? अरे इस तरह मुंह फुलाए चुप क्यों खड़े हो? मैं पूछ रहा हूँ, मिला दरवाज़ा? Gamraj को अपने सवालों का जवाब नहीं मिला। तो अबे मैं दरवाजे के विषय में पूछ रहा हूँ और तू मेरा मुंह ताक रहा है, यह ले इसका इनाम। गुर। अरे बाप रे, यह आवाज़ तो संकालू की नहीं है। इसका मतलब इसका मतलब यह सचमुच का बनमानुस है। मर गया बेटा Gamraj, भाग गर। Gamraj भागा तो उसके पीछे बनमानुस भी भाग खड़ा हुआ। आदमी के बच्चे दाल दाल कच्चे, तुझे चाटा मार, मुझे चाटा मार कर तू बचकर नहीं जा पाएगा। संकालू बचा। संकालू Gamraj को कैसे बचाता, वह तो खुद एक मुसीबत में फंसने जा रहा था। वो मेरी वनमानुषी वनमानुष की ड्रेस पहनते Gamraj भैया रोमांटिक मूड में आ गए, मैं भी उससे कम नहीं। तुरंत ही संकालू को पता चला कि जिसे वह Gamraj समझ रहा है वह Gamraj नहीं कोई और था। ये ये इतनी लंबी जीभ तो Gamraj की नहीं हो सकती, इसका मतलब मैं असली वनमानुष की भाव में फंस गया हूँ। इतना सोचते ही संकालू हड़बड़ाकर वनमानुष की पकड़ से छुटा और ये आदमी का बच्चा हमारी नकल करने यहाँ आ गया, मैं इसे छोड़ूंगा नहीं, बचाओ। नागराज और Gamraj और संकालू जल्द ही एक दूसरे को मिले। Gamraj भैया मेरे पीछे वनमानुष पड़ गया और और मेरे पीछे वनमानुषी, अब तो गए बापू बापूजी के दरबार में हम दोनों। एक पल बाद, बचा Gamraj भैया, अब मैं तुझे क्या बचाऊं, मैं तो खुद फंसा हुआ हूँ। हमारा मजाक उड़ाने की तुम दोनों को अच्छी सज़ा मिलनी चाहिए, लेकिन तुम्हें सज़ा हम अपने हाथों से नहीं देंगे। तुम्हें तो हम फेंकेंगे शेरू दादा के पिंजरे में, वही तुम्हें मज़ा चखाएंगे। वनमानुषों द्वारा उछाले गए Gamraj और संकालू सीधे जा गिरे सफ़ेद शेर के पिंजरे में। आदमी, बाप रे शेर! जहाँ शेर को देखकर संकालू अपने कपड़े गीले कर बैठा, वही Gamraj की बाँछें खिल गई। शेर, हम सही जगह पर आ पहुँचे संकालू, यही व, यही है यही है वो शेर जिसके पैरों में फंसा कांटा निकालने हम यहाँ आए हैं।
शेर भी पल भर में सारा माजरा समझ गया। वो इसका मतलब मेरा प्लान सफल हो गया। अपने पैर में कांटे को ऊपर व नीचे गोंद से चिपका कर जो मैं बैठा रहता था, मेरा वह आइडिया पास हो गया। मेरे पैर का कांटा निकालने आ ही पहुँचे दो आदमी। बेचारे ये क्या जाने कि मैंने ऐसे ही किसी चीज़ के लिए यह प्लान बनाया था ताकि कोई मेरे जाल में फंसे और मुझे मनुष्य का ताज़ा मांस खाने को मिल जाए, वरना चिड़ियाघर वालों ने तो मुझे भूखा मारने का प्लान बना रखा है, कमबख्त ढंग से खाना देते ही नहीं। इधर Gamraj आगे बढ़ा, ला भाई शेर, मैं तेरा कांटा निकाल दूं। हे भगवान, आज मेरी हर शंका गलत निकले, वरना जैसी जैसी शंका मेरे दिमाग में मचल रही है, अगर वे सभी पूरी हो गई तो हमारी हड्डियाँ भी नहीं बचेगी। शेर ने एक तेज झापड़ Gamraj के की गाल पर जड़ दिया। पीछे हटबे, बड़ा आया मेरा कांटा निकालने वाला, मेरी भूख मिटाने की बात कर आओ। शेर के शेर के एक झापड़ ने Gamraj के दिमाग के सारे खिड़की दरवाजे खोल दिए। खतरा खतरा संकालू प्यारे, भाग भागे कहाँ भागे, हम तो पिंजरे में हैं। अबे मैं कह रहा हूँ तो भाग, इस शेर की आंतों में भोजन बनकर नहीं पूछना है, है तो पिंजरे में ही भाग। भागो जी मर जी, भागो जी भरकर भागो, मैं अभी तुम्हें तड़पा तड़पा कर खाऊंगा ही ही। पिंजरे में भागते भागते Gamraj और संकालू थककर चूर हो गए और औंधे मुँह जमीन पर आ गिरे। हाँ तो प्यारो, अब चूंकि तुम भाग भाग कर थक गए हो, इसलिए मैं तुम्हें और कष्ट देना नहीं चाहता। अपनी आंखें बंद कर लो, मैं तुम्हें खाने के लिए तुम पर जंप कर रहा हूँ। सचमुच जिस समय शेर ने गरजते हुए छलांग भरी तो Gamraj और संकालू ने अपनी आंखें कसकर बंद कर ली। तभी और शेर धड़ाम से Gamraj और संकालू के ऊपर आ गिरा। हाय, ये क्या प्रलय हमारे सिर पर आप टूटी, आ मर गए। आंखें खोल कर देख Gamraj भैया, हमारी आत्मा नरक में आ गिरी है। हमारे सिर वगैरह को तो वह भूखा शेर कब का चबा गया होगा। Gamraj ने आंखें खोली और खुशी से किलकारी मार उठा। संकालू प्यारे, हम जिंदा हैं और हमें खाने वाला शेर बेहोश हो गया है। ऐ हमारे सड़े हुए शरीर का मांस खाने से पहले शेर बेहोश हो गया। कैसे, किसने किया इसे बेहोश? Gamraj संकालू की बात का कोई जवाब दे पाता इससे पहले ही सफ़ेद शेर बेहोश हो चुका है। दरवाज़ा खोलो और इसे उठा कर ले आओ। अरे यह आवाज़ कैसी? मुझे तो लगता है, है चिड़ियाघर के कर्मचारी आ गए हैं। ज़रूर उन्होंने हमें इस रूप में देख लिया तो मार मार कर भूत बना देंगे। अब क्या करें? कुछ करने की ज़रूरत नहीं, अपने अपने वनमानुष के चेहरे पहनकर पड़े पड़ जाओ। अगर उन्हें पता चला कि हम वनमानुष नहीं आदमी है तो अनर्थ हो जाएगा। चुपचाप पड़ा रहे और देखता रहे क्या होता है। ठीक है। दोनों ने वनमानुष के नकली चेहरे अपने चेहरे पर चढ़ाए और पड़ गए।
इधर जब जानवरों के चोर अंदर आए तो हिच हिच, ये मेरी आंखें क्या देख रही हैं? एक सफ़ेद शेर के पास दो वनमानुष बेहोश पड़े हैं। हिच, ये ये तो कमाल हो गया हुचिक। लेकिन ये कमाल हुआ कैसे? सफ़ेद शेर के पिंजरे में दो वनमानुष आए कहाँ से? झुमरी तलैया से हिच, अब तुझे बोतल पीने से मतलब या उसका लेवल देखने से शेर के पिंजरे में वनमानुष जैसे भी आए हों, इससे हमें क्या? हमें तो एक शेर के साथ दो वनमानुष फ्री मिल कर रहे हैं, फिर हमें लेने में क्या एतराज़ है? पास को जब पता चलेगा कि हम शेर के साथ साथ वनमानुष को भी ले आए तो वह बहुत खुश होगा, शाबाशी देगा, समझा? समझ गया उचित। तो फिर खड़ा खड़ा चिलम के सुट्टे क्यों मार रहा है, उठाता क्यों नहीं इन्हें? उन्होंने शेर के साथ दोनों वनमानुषों को भी उठा लिया। कौन है ये और हमें वनमानुष समझकर कहाँ ले जाना चाहते हैं? कहीं मैं इसके हाथ से गिरकर गिर गया तो सारी हड्डियाँ ब्रेक होकर रह जाएंगी। जल्दी जब तीनों जानवर बास के सामने पहुंचे तो शाबाश शाबाश, तुम सबने सचमुच बहुत बड़े इनाम का काम किया। इन्हें चोचू एंड पार्टी तक ले चलो। जैसे वे हमें इनकी पेमेंट करेगा, मैं तुम तीनों को चवन्नी चवन्नी मूंगफली खाने के लिए इनाम में दूंगा। चलो। चोचू एंड पार्टी की तो खुशी की सीमा नहीं थी। वेल डन, तुमने बहुत अच्छा काम किया। ये संभालो चालीस हज़ार रुपये इन तीनों जानवरों का पेमेंट। Thank you चोचू सर, लेकिन इन चालीस हज़ार के साथ बारह आने और दो। बारह आने क्या करेगा तुम बारह आने का? मैंने तीनों को चार आने का, चार चार आने का इनाम देने का वादा किया है और मेरे पास छुट्टे पैसे नहीं हैं। छुट्टे बारह आने हमारे पास भी नहीं है, हम तुम्हें बारह आने का चेक भेज देगा। टाटा, अब हम चलते हैं। बूह हमारा इनाम। चोचू एंड पार्टी की सड़क पर भागती बंद वैन में। कम खत इनाम भी मांगे हुए पैसों से, कम खत इनाम भी मांगे हुए पैसों से देगा। चोचू एंड पार्टी की सड़क पर भागती बंद वैन में। भैया Gamraj, माजरा क्या है, कुछ समझ में नहीं आया। मुझे तो लगता है ये जानवरों का अचार डालते होंगे या उनको तलकर भुजिया बनाते होंगे। हाँ, सब समझ में आ गया। जिन्हें हम चिड़ियाघर के आदमी समझ रहे थे, असल में वे चिड़ियाघर के चोर थे जो जानवर को चुरा कर बेचते बेचते बेच देते हैं और जिनकी गाड़ी में हम सवार हैं जानवरों के खरीदार हैं। अब ये जानवरों का क्या करते हैं समझ में नहीं आया। मुझे तो लगता है ये जानवरों का अचार डालकर डालते होंगे या उनको तलकर भुजिया बनाते होंगे। कुछ भी करते हो, लेकिन एक बात पक्की है कि इस शेर के साथ साथ हम भी मुसीबत में फंस गए हैं। अब उन पर अब उन पर हमारी असलियत खुल गई तो हमारी खैर नहीं।
यमुंडा को बुला Gamraj भैया, वरना हम दोनों का बंटाधार हुआ ही समझ। यमुंडा हाँ, ऐसे में यमुंडा ही हमारी मदद कर सकता है। मेरी पुकार पर वह यहाँ तो नहीं आ सकता, सड़क पर किसी वाहन के रूप में जरूर प्रकट होगा। अगले ही पल यमुंडा यमुंडा वैन के साथ दौड़ते एक तेज मोटरसाइकिल के रूप में हाजिर था। हम मुसीबत में फंस गए, यमुंडा हमारी मदद कर। स्वामी क्या हुआ आपको, आप इस वाहन में कैसे बंद हैं? किसी भी तरह का, का वाहन बनकर मैं आपकी कैसे भी मदद कर सकता हूँ। आप आदेश दीजिए, इस वाहन से टैंक बनकर टकरा जाऊँ या विमान बनकर इस वाहन पर गिर जाऊँ। Gamraj कुछ कहता इस उससे पहले ही आंतकित आंतकित भाव से संकालू चीख उठा। नहीं, ऐसा मत करना, ऐसा मत करना यमुंडा भैया, क्योंकि तुम्हारा ऐसा करते हमारा भी आम पापड़ बन जाएगा। औरों के साथ हम भी मारने मारने को नहीं कुछ और सोच, औरों के साथ हमें भी मारने की नहीं कुछ और सोच। यमुंडा के साथ समस्या है कि वह किसी भी तरह का वाहन अच्छे ढंग से बन सकता है, लेकिन अगर उसने वाहन दबकर हमें बचाने की कोशिश की तो हमें भी नुकसान हो सकता है। अब तो वाहन रूपी यमुंडा हमारी एक तरीके से सहायता कर सकता है। यमुंडा सुन, मैं बताता हूँ तुझे कि वाहन रूप में तू हमारी मदद कैसे कर सकता है। फिर Gamraj जल्दी जल्दी यमुंडा को अपना आइडिया आइडिया बताता चला गया। सब कुछ सुनने के बाद, ठीक है स्वामी, ऐसी बात है तो मैं चलता हूँ, लेकिन घबराना नहीं, मैं समझ कर मैं समय पर पहुँच जाऊँगा। Gamraj यह साला शेर होश में न आ जाए। इधर वैन के ड्राइविंग केबिन में, चोचू सर मुझे काफ़ी देर से ऐसा लग रहा है जैसे किसी से जैसे पीछे से किसी के बातचीत करने की आवाज़ आ रही है। चोचू चोचू के सामने ऐसी पागलों सी बातें बात करेगा तो मार डालेगा। इडियट, पीछे एक शेर और दो बनमानुस पड़ा है और वो भी बेहोश, फिर भला वो आदमी की माफ़ी कैसे माफिक बातें कैसे करेगा ये से सारी सर। सारी को मारो गोली, गाड़ी का स्टेयरिंग संभालो, सामने को अपना अड्डा आने को माँगता है। वैन उस बंगले की चार दीवारी में प्रवेश कर गई जो चोचू एंड पार्टी का अड्डा था। वैन के रुकते ही उससे कूद कर चोचू ने आदेश दागा, वैन में से तीनों जानवरों को उतार कर उन्हें खाल उतारने वाले डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट में पहुंचा जाए। ओके चोचू सर। तुरंत ही चोचू के आदमियों ने तीनों जानवरों को उठा लिया। खाल खींचने जा रहे हैं Gamraj भैया, अब तो कुछ करो। अब तो हम कुछ नहीं कर सकते, जो कर सकता है यमुंडा ही कर सकता है। मगर न जाने वह अपना वह काम पूरा करने में सफल हुआ भी या नहीं, जिसे करने के लिए मैंने उसे समझा कर भेजा था।
इधर यमुंडा बुरी तरह परेशान था। स्वामी ने कहा था कि मैं कुछ पुलिस वालों को लेकर उनके पास तक पहुंचूं, लेकिन शौक की बात अभी तक मुझे कोई भी पुलिस वाला नज़र नहीं आया आया है। अगर ऐसा ही रहा तो स्वामी के प्राण तो संकट में पड़ जाएँगे। अचानक यमुंडा चौंका। सामने पुलिस नामक मनुष्यों का घर है, वही मुझे अपने मतलब के व्यक्ति मिल सकते हैं, लेकिन वहाँ मुझे इस रूप में नहीं, इस रूप में पहुँचना होगा। यमुंडा पुलिस जीप बनकर पुलिस स्टेशन के सामने जा खड़ा हुआ और तब जब उस पर कुछ पुलिस वाले आ बैठे तो हैं, ये जीप को क्या हुआ? मैं इसे भिंडी बाजार की तरफ ले जा रहा हूँ और ये तोरीपुरम की तरफ जा रहा है। और और ये क्या, इसने तो ब्रेक भी नहीं लग रहे, इसके तो ब्रेक भी नहीं लग रहे। हे भगवान, ये कैसा क्या चक्कर है? कहीं ये जीप कोई भूतिया जीप तो नहीं? अपनी मर्जी से भागती जीप को देखकर घबरा उठे पुलिस वाले। ये भला ये भला क्या वे भला क्या जानते थे कि जिस जीप पर वे बैठे वह कोई साधारण जीप नहीं बल्कि यमुंडा था। वह यमुंडा जिसे अपने स्वामी के प्राण बचाने थे, तभी वह द्रुत गति से अपनी मर्जी से भागा जा रहा था। इधर तीनों जानवरों को खाल उतारने वाले कक्ष में पहुंचा दिया गया था। सबसे पहले इन दोनों वनमानुषों की खाल उतारी जाए। ओके चोचू सर, खाल उतारने खाल उतरने वाली है, मैं चुप नहीं बैठूंगा। दूसरे ही पल, मैं खाल नहीं उतरवाऊंगा, मैं खाल नहीं उतरवाऊंगा। ऐ बोलने वाले वनमानुष और न मैं वनमानुष नहीं, भूत है, भूत है, ये भागकर अपनी जान बचाओ। ठीक कहा, भागो। चोचू का कोई साथी भाग पाता उससे पहले चोचू दहाड़ा, ठहरो, न ये भूत है और न ना ये वनमानुष, ये कोई और ही चक्कर है, अभी सामने आ जाता है। तुरंत ही चोचू ने अपनी रिवाल्वर निकालकर Gamraj और संकालू पर तान दी। अपने असली रूप में आओ वरना अपन का रिवाल्वर चल गया तो गोली अंदर और दम जलंधर होगा। नहीं नहीं जी, गोली मत चलाना। हुन हम हम अपने असली रूप में आ गए। हम जानवर नहीं हैं चोचू भाई, चोचू सर, हम तो इंसान हैं, जीते जागते इंसान हैं, आप जैसे इंसान। जबड़े भिच गए चोचू के। तुम हम जैसा इंसान नहीं है, तुम पुलिस का आदमी है। तुम मनमानुष के भेष में यहाँ हमारी जासूसी करने को आया, हम तुम्हें शूट करने को मांगता। गिड़गिड़ा उठे संकालू और Gamraj. हम अपने बाप की कसम खाकर कहते हैं, माई बाप, हम पुलिस के आदमी नहीं, हमें छोड़ दो, हमारे बाल बच्चे आपको झोलियां भर भर कर दुआएं देंगे। अब गोली चली और अब मैं मरा। हा हा, तुम पुलिस वाला, तुम पुलिस का आदमी नहीं, तब भी हम तुमको जिंदा नहीं छोड़ेगा, क्योंकि तुम अपुन के भूत से रात जान गया, तुम तो हर हाल में मरेगा ही। मरेगा क्या, तुम मरने जा रहा है। चोचू ने रिवाल्वर Gamraj और संकालू की तरफ तान दी, लेकिन वह गोली नहीं चला पाया क्योंकि उससे पहले ही मर गए Gamraj भैया, शेर को होश आ गया, गर। अब वह सबसे पहले हम पर झपट कर हमें ही खाएगा। अब वह सबसे पहले हम पर झपट कर हमें ही खाएगा। संकालू की शंका निर्मूल साबित हुई, क्योंकि शेर चोचू एंड पार्टी पर झपटा। मज़े आ गए अपने तो चिड़ियाघर पिंजरे से भी छुटकारा मिल गया और खाने के लिए कई हट्टे कट्टे आदमी भी मिल गए। इन्हें तो मैं बिना नमक मिर्च लगाए चट कर जाऊंगा। हाय, फाड़ फाड़ दिया रे। सबसे पहले इस मोटे को पकड़ता हूँ, उसके मांस को खाने में काफ़ी मज़ा आएगा। अब वह शेर बांस की तरफ बढ़ रहा है, रोको उसे। हम कुछ नहीं कर सकते, बांस का आज दिया पांचा हुआ ही समझो। चोचू चीखा, इस शेर से मुझे बचाओ, इसे डांट मारो, डांट। दूसरे क्षण खचू, हाय ओए सितम किसने ढा दिया। शेर के बेहोश होकर नीचे गिरते Gamraj को चिंता ने घेर लिया। शेर तो गया संकालू प्यारे, अब इससे पहले इनका ध्यान फिर हमारी तरफ हटे, हमारी तरफ पलटे, मैं यहाँ से धूम दबाकर भाग लेना चाहिए। लेकिन चोचू एंड पार्टी से बचकर भागने की सोचने वाला भागकर सीधा शमशान गया है, तुम भी वहीं जाओगे। उफ, यह मोटा तो मार देने पर उतारू है। अब जब मरना है तो क्यों न कुछ करके ही मरा जाए। Gamraj ने पास ही पड़ी जानवरों की खालों को चोचू की तरफ उछाल दिया। जय बजरंग बली, अरे धाएं धाएं। ठीक तभी बाहर, यही वह स्थान है जहाँ स्वामी मौजूद है। अंधाधुंध भागते भागते ये जीप यहाँ यहीं अचानक कैसे रुक गई? कहीं जीप का दिमाग खराब तो नहीं हो गया? धाएं धाएं। है गोले की आवाज़, जिसका मतलब अंदर कोई गड़बड़ हो रही है। अगले क्षण अंदर की तरफ दौड़ लगाते हुए चीख पड़ा इंस्पेक्टर धरती धकेल। वह पुलिस वालों पर सारी ऐसी जीपें होनी चाहिए। आओ अंदर, बस बहुत हाथ पांव चला लिए तुमने, अब रुक कर मरने के लिए तैयार हो जाओ। मैं तो पहले से तैयार हूँ। लेकिन किस्मत के धनी Gamraj और संकालू की मौत इस बार भी नहीं आई, बल्कि आई। पुलिस, एक भी बंदे ने अपने शरीर का कोई भी अंग हिलाया तो उसे धरती में धकेल दूंगा। पर पुलिस कहाँ अचानक कैसे? ये तो हमें भी नहीं पता बच्चे कि हम किसकी वजह से यहाँ आए। शायद तुम्हारे दिन खराब आ गए थे। मुझे शंका कि कहीं मैं सपना तो नहीं देख रहा। ये मुंडा की वजह से वह पुलिस को लेकर देर से आया, लेकिन दुरुस्त आया। जब जब इंस्पेक्टर धरती धकेल और उसके साथियों ने चोचू एंड पार्टी को पूरी तरह अपने कब्जे में कर लिया।
तो तू अपने साथियों के साथ देश विदेशों में जानवरों की बहुमूल्य खाले, हाथी दांत वगैरह सप्लाई करता है। अच्छा ये बता, चिड़ियाघर से जानवरों को चुरा कर तुमने सप्लाई, तुम्हें सप्लाई कौन करता था? इस बारे में कुछ कुछ नहीं पता इंस्पेक्टर जी। वह अपने साथियों के साथ अंधेरे में मुझसे मिलता था और हमें जानवर सौंप कर हमसे पेमेंट लेकर चलता बनता था। झूठ इंस्पेक्टर धरती धकेल से झूठ बोल रहा है। अबे धरती में धकेल दिया तो फिर कभी बाहर नहीं आ पाएगा, सच बोल। बुरी तरह दहाड़ा इंस्पेक्टर धरती धकेल। चोचू को कुछ बोलने से पहले Gamraj बोल उठा, यह सच बोल रहा है इंस्पेक्टर साहब, यह सचमुच उसको नहीं जानता, लेकिन मैं जानता हूँ उसे। सच कौन है वो? चलिए मेरे साथ, मैं बताता हूँ। लेकिन चलना कहाँ होगा? चिड़ियाघर वही मौजूद है, चिड़ियाघर का चोर। मुझे शंका कि Gamraj बावला हो गया जो उल्ट पुलट बातें बोलकर धरती में धकेलने वाले इंस्पेक्टर धरती धकेल से पंगा ले रहा है। जल्दी चिड़ियाघर में। गुरु तुम फिर मेरे सामने आ गए और इस डिब्बे में क्या है, क्या ले आए हो तुम? आपकी प्रिय तूफानी चीज़, आपके चिड़ियाघर के हाथी की सूखी हुई लींद से यह डिब्बा लबालब भरा हुआ है और यह खास तोहफा मैं आपके लिए सिर्फ इसलिए लाया हूँ क्योंकि आपको इसकी सख्त ज़रूरत पड़ने वाली है। अब भला सेंट्रल जेल में आपको अपनी यह तूफानी चीज़ कहाँ मिलेगी? सेंट्रल जेल क्या मतलब है तुम्हारा? मतलब यह हुजूर कि आप सिर्फ इस चिड़ियाघर के मैनेजर ही नहीं बल्कि इस चिड़ियाघर के जानवरों के चोर भी हैं। और ये बात मुझे आपकी की विशेष तूफानी चीज़ की बदौलत ही पता चली, क्योंकि जब मैं पिछली बार आपसे मीटिंग में मिला था तो आपने उस तूफानी चीज़ के धुएं की बदौलत मुझे बेहोश करने की कोई कस, मुझे बेहोश करने की कोई कसर नहीं छोड़ी थी। उस समय वह नामुराद धुआं मेरे दिमाग में ऐसा बसा कि जब आपके आदमी वनमानुष के रूप में पकड़कर मुझे अंधेरे में खड़े आपके पास ले गए, जहां आप अपनी आदत के अनुसार पाइप का कस लगा रहे थे, तो उस धुएं की बदौलत मैं आपको तुरंत पहचान गया। अगले पल मैनेजर बाज सिंह फटेहाल गिड़गिड़ा उठा, ठीक कहा तुमने, ठीक कहा भैया, मैं सचमुच वही हूँ, लेकिन जो बात अपने श्रीमुख से तुमने मुझे बताई वह किसी और को मत बताना, क्योंकि अगर चिड़ियाघर के जानवरों की चोरी के चक्कर में मैं जेल चला गया तो मेरे छोटे छोटे वे बच्चे अनाथ हो जाएंगे जिन्हें पालने के लिए मैंने यह सब किया। मुझे बचा लो भैया, मैं तुम्हें आठ आने की मूंगफली खिलाकर खुश कर दूंगा। इसे मूंगफली बाद में खिलाइयो जानवर चोर, आप पहले चल, मैं तुझे जेल की धरती में धकेल दूं। हाय मैं, हाय मैं, हाय मेरे बच्चे, बाद में खुशियां मनाओ, भंगड़ा पाओ। Gamraj भैया, हमारी वजह से जानवरों के खालों के व्यापारी और जानवर चोरों का एक बड़ा गैंग पकड़ा गया। धन्य है नहीं संकालू प्यारे, ये खुशियां मनाने का नहीं, गम का विषय है। देखा नहीं तूने मैनेजर बाज सिंह फटेहाल जेल जाते समय कितना गमसीन था।
धन्य स्वामी, आप भी उसके गम में भी गम, गम उसके गम से भी मैं भी गमगीन हो गए, जो हर समय दुनिया को गम देने के बारे में सोचते रहते हैं। समाप्त दोस्तों, थोड़ा सा प्रिंट खराब था इसलिए थोड़ी आवाज़ अट, अटकती अटकती मिलेगी कई जगह इसमें अपने, इसलिए कमेंट मत करना। आगे मैं सही अच्छे प्रिंट की कॉमिक्स लाऊंगा।